इंदौर शहर की आबो हवा अच्छी बनी रहे, इसी को लेकर इंदौर नगर निगम भी लगातार कोशिश कर रही है। बाईस सितंबर को महापौर पुष्यमित्र भार्गव की अपील पर शहरवासी व विभिन्न संस्थाएं कार का इस्तेमाल नहीं करेगी, यह कहना है महापौर पुष्यमित्र भार्गव का। ACN Bharat के पॉलिटिकल एडिटर अरशद खान से खास चर्चा करते हुए महापौर ने कहा कि शहर के यातायात को सुधारने व आबो हवा अच्छी रखने के लिए ये एक पहल है, इसी पर किसी का दबाव नहीं है।
इंदौर ने जो संकल्प लिया उसे पूरा किया है। स्वच्छता को लेकर संकल्प लिया गया था, आज देश में नंबर वन है इंदौर। अब एक और संकल्प लिया जा रहा है कि शहर की हवा को सुधारा जाएगा, शहर के ट्रैफिक को सुधारा जाएगा और यही है मोटो हमारे महापौर पुष्यमित्र भार्गव जी का। जी हाँ, बाईस सितंबर को शहर में कारें ना दौड़ें, प्रदूषण पर हम हम कंट्रोल कर पाएँ, इसी को लेकर महापौर पुष्यमित्र भार्गव जी ने एक घोषणा की है और अपील की है शहरवासियों से कि वे बाईस सितंबर को कार लेकर नहीं निकलें, लोकल वाहनों का इस्तेमाल करें, दो पहिया वाहनों का इस्तेमाल करें, ज़्यादा से ज़्यादा साइकिल का इस्तेमाल करें और लोकल ट्रांसपोर्टेशन जो नगर निगम द्वारा संचालित किया जाता है उसका उपयोग करें। महापौर जी, आपकी बड़ी अच्छी पहल है ये, स्वच्छता को लेकर हम लगातार नंबर वन पर बने हुए हैं। अब बात ये आ रही है कि हवा भी साफ़ हो, इसको लेकर आपने एक अच्छी पहल की है, यानी कल यानी बाईस सितंबर को आपने लोगों, शहरवासियों से अपील की कि वे कार का उपयोग ना करें, इसके पीछे क्या कारण है?
देखिए, वर्ल्ड कार फ्री डे होता है बाईस सितंबर को, इसलिए हमने कल इंदौर की जनता से, सभी कार चालकों से और कार मालिकों से ये आग्रह किया है कि इंदौर के स्वच्छ पर्यावरण के लिए, यातायात पर दबाव कम करने के लिए और पब्लिक ट्रांसपोर्ट को बढ़ावा देने के लिए, मेट्रो का स्वागत करने के लिए हम एक दिन अपनी कार ना चलाएं। ये ज़रूर सिंबॉलिक है, एक एक्सपेरिमेंट है, एक प्रैक्टिकल है, लेकिन ये इंदौर की तासीर है कि जनभागीदारी से शहर हित में हम कोई भी प्रयोग करते हैं तो वो सफल होता है और ये शहर हित का प्रयोग है, सफल होगा तो धीरे-धीरे इसको अपनी आदत बनाएंगे।
जी, क्या लगता है आपको जिस तरह से दिल्ली में प्रदूषण बहुत ज़्यादा है, वहाँ पर ऑड इवन के फार्मूले पर कारें चलाते हैं अरविंद अरविंद केजरीवाल की सरकार, आप भी उसी फार्मूले पर चल रहे हैं? क्या आने वाले वक्त में और इसको बढ़ावा दिया जाएगा कि महीने में एक मरतबा किया जाए, साल में दो मरतबा किया जाए या हफ्ते में एक मरतबा किया जाए, ऐसी कोई योजना है आपकी? क्योंकि शहर के शहर को ख़राब हवा से मुक्त करना है।
देखिए, दिल्ली और इंदौर का कोई कंपैरिजन नहीं है। दिल्ली में कंपलसरी करके करवाने में और इंदौर में स्वच्छता की या किसी भी चीज़ की आदत स्वेच्छा से बनाने की ताकत है। तो ये आग्रह है, ये दुराग्रह नहीं है, ये कोई कंपल्शन नहीं है। कल भी अगर लोग चाहें तो अपनी कार लेके निकल सकते हैं, लेकिन इंदौर की तासीर है कि हम अच्छा काम करने में जनभागीदारी से काम करते हैं। इसलिए मेरा आग्रह है कि not as a compulsion, as a duty, अपने व्यवहार से हम शहर के हित में क्या कर सकते हैं।
जी।
जैसे उदाहरण के लिए कल हम अपनी साइकिल का, टू व्हीलर का, ई रिक्शा का, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का उपयोग करें। बहुत आवश्यक हो तो कार पूलिंग करें। बच्चों को जिनको कार से स्कूल जाना होता है, वो पेरेंट्स से मेरा आग्रह है कि पाँच छः बच्चों को एक साथ वो स्कूल छोड़ सकते हैं और लेने जा सकते हैं। इंडस्ट्रीज़ में, फैक्ट्री में काम करने वाले लोग कार पूलिंग कर सकते हैं। तो ये प्रयास का विषय है, आग्रह का विषय है, दुराग्रह का विषय नहीं है।
आपने जब से अपील की है कि सारी संस्थाएं आगे आई हैं, इवन हाई कोर्ट ने भी कहा है कि इसका पालन किया जाना चाहिए और इस तरफ ध्यान दिया जाना चाहिए।
मैं माननीय उच्च न्यायालय का बहुत हृदय से अभिनंदन और धन्यवाद करता हूँ। साथ ही इंदौर शहर के सारे associations, NGOs, car dealers, public transport को प्रमोट करने वाले, साइकिल को प्रमोट करने वाले जितने एसोसिएशंस हैं, हमारे व्यापारी संघ हैं, रेसिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन है, कई गरबा पांडालों ने इस मुहिम को आगे बढ़ाया है। मैं उन सब का धन्यवाद करता हूं कि शहर हित में आपका जो योगदान है ये इंदौर को और नए सोपान पर ले जाएगा।
सर, आपने जब पद ग्रहण किया था महापौर का, तो आप, आपका एक मोटो था कि शहर के ट्रैफिक को बहुत व्यवस्थित किया जाए, सुचारू रूप से किया जाए, लेकिन हमारे शहर में अभी लोक सेवा वाहन इतने उपलब्ध नहीं हैं, जिसकी वजह से ट्रैफिक कंजक्शन अभी भी उतना ही है। इस तरह की अपीलों से क्या ट्रैफिक में सुधार हो पाएगा?
नहीं, देखिए, निश्चित तौर पर होगा। यातायात पे जितना दबाव कम होगा, थोड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर भी माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में लगातार इस पूरे शहर में 21 छोटे बड़े पुल बन रहे हैं। साथ ही कितना पब्लिक ट्रांसपोर्ट लगेगा मेट्रो आने के बाद और बसें चलाने के बाद, उसका भी ये एक्सपेरिमेंट है। शहर में लगातार ट्रैफिक के अवेयरनेस के कैंप लगातार एक साल से जारी हैं, चाहे वो मीडिया के माध्यम से हो, महापौर ट्रैफिक मित्र के माध्यम से हो, अन्य संस्थाओं के माध्यम से हो। हमारे इंदौर नगर निगम में जो ट्रैफिक मित्र को पूरा काम देखते हैं ऋषभ बागोरा जी, उन्होंने खुद ने पूरे शहर में इसका नेटवर्क खड़ा करने का काम किया है। लोग छोटे से आग्रह पर शहर के हित में निकल के आते हैं। तो ये धीरे धीरे शहर को यातायात में भी नंबर वन बनाने का प्रयास है। सफलता असफलता किसी भी काम की करने का पैमाना नहीं होती है।
तो आपको ऐसा नहीं लगता है कि जिस तरह से शहरवासियों ने स्वच्छता में कदम से कदम मिलाया नगर निगम का, और आज हमारा शहर भारत में नंबर वन है, ट्रैफिक में हम नहीं देखते हैं इस तरह की चीज़ें। लोग यातायात नियमों को लगातार उल्लंघन करते हैं, दो पहिया वाले तीन सवारी पर चलते हैं, आपकी सिटी बसेज ओवरटेक करती हैं, एक्सीडेंट्स करती हैं, यातायात सिग्नलों का पालन नहीं किया जाता, तो ये अवेयरनेस कहाँ से आएगी?
नहीं, मैं इसीलिए कह रहा हूँ ये सब आदत बदलने के काम है। बिहेवियरल चेंज हमको लाना पड़ेगा, ट्रैफिक सेंस लोगों में डेवलप हो तो ये स्वयं की प्रेरणा से ही होगा, जो कि हो भी रहा है।
एनआरआई समिट के समय जब माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी, महामहिम राष्ट्रपति और भी दो राष्ट्राध्यक्ष थे, तब एक हज़ार ट्रैफिक मित्रों के प्रयास से शहर में कहीं जाम नहीं लगा, उसके आप साक्षी हैं।
जी।
तो ये सब प्रयास का विषय है जो हम कर रहे हैं।
सर, आपको ऐसा नहीं लगता कि इस शहर को अब ज़रूरत है कि बड़ी-बड़ी रैलियां ना हो, बड़े-बड़े धरने ना हो, जिससे शहर शहर का ट्रैफिक तितर-बितर होता है? जब भी कोई नेता की कोई रैली निकलती है तो शहर के ट्रैफिक को डाइवर्ट करना पड़ता है, गलियों में जाम लगने लग जाता है, ख़ासतौर पर एम्बुलेंस फंस जाती है।
नहीं, एम्बुलेंस ना फंसे इसकी चिंता सबको करनी चाहिए, लेकिन भारत के संविधान में रैली निकालना, धरना करना, प्रदर्शन करना हमारा मौलिक अधिकार है। जनता को अपना विषय बताना हमारा अधिकार है। पुलिस विभाग उसकी व्यवस्था करे ये एक अलग विषय है, लोग परेशान ना हो ये अलग विषय है, लेकिन ये सब लोकतंत्र में आवश्यक हैं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात कर रहे थे महापौर पुष्यमित्र भार्गव, जिन्होंने बताया कि 22 सितंबर को नो कार डे मनाया जा रहा है। लोगों से अपील की गई है कि वे अपनी कारें ना निकालें, लोक सेवा वाहन का इस्तेमाल करें, साइकिल से चलें, टू व्हीलर से चलें और ज़रूरत पड़े तो पूलिंग का भी इस्तेमाल करें। कैमरा पर्सन विशाल के साथ अरशद खान, ACN Bharat, इंदौर।